ये है मेरी प्यारी सी कैटी स्मोकी। स्मोकी इतना प्यारा है, इतना अच्छा है। ये छोटा सा था, तीन महीने का, जब ये मुझे मिला था। एक इतनी तूफ़ानी रात में ये घर से कहीं किसी का बिल्ली छोटी सी भाग के अपनी माँ से और अपना घर का रास्ता भूल गया और ये एक कार के नीचे डर के छुप गया, कार के अंदर, और हमें मिल गया और हम इसे लेके अपने घर आए। आज ये दस साल से ज़्यादा एज का है। थोड़ा सा बीमार है, इसको थोड़ा सा asthma हो गया है। asthma की दवाई ली है हमने और कल फिर डॉक्टर को दिखाएंगे और ये ठीक हो जाएगा। बस बच्चा ठीक हो जाएगा और कल फिर दवाई ले। अब देखो इसके लिए फ़िश आई है और ये फ़िश की स्मेल देखते ही एकदम खड़ा हो गया कि मुझे फ़िश खानी है। तो अब ये अच्छा होगा कि फ़िश खाएगा तो थोड़ी इसमें ताकत आएगी और फ़िश से गर्माइश आती है तो थोड़ा और ठीक हो जाएगा। तो स्मोकी बेटा ढेर सारा खाओ और ठीक हो जाओ। अभी इसने हमें बहुत रुलाया, हम सब बहुत परेशान हो गए और इमरजेंसी अपॉइंटमेंट बनवाई है डॉक्टर से, कल देखने जाएंगे डॉक्टर को। इसने ज़रा सी वॉमिट की और जैसे बेहोश हो गया तो बहुत घबरा गए हम लोग कि इसको क्या हो गया है। तो <laughs> मैं, हम इंसान हैं ना, हम लोग अपने भगवान से भी शिकायत करते हैं कि आप हमारे फादर हो, भगवान को फादर ही कहते हैं ना, अपने वाहे गुरु को, अपने अल्लाह को, सब लोग यही सोचते हैं कि शायद वो हमारे सब कुछ हैं। तो हमारे मज़हब में तो यही कहते हैं कि हमारे जो वाहे गुरु हैं वो ही हमारे पिता हैं, वो ही हमारे सब कुछ है। तो हम जब ये बेहोश हुआ उसके बाद ठीक हुआ तो मैं उनसे झगड़ा कर रही कि आप हमारे पिता हो और हम इनके माँ बाप हैं, हमें इतना दुख हो रहा है कि हमारे बच्चे ऐसे एक एक करके जाते जा रहे हैं। बेशक इनकी उम्र इंसानों से कम होती है, लेकिन ऐसे इनको जाते हुए देखना बहुत ज़्यादा दुखी करता है, क्योंकि ये बेज़ुबान आप, आपके लिए अपनी जान तक दे देते हैं और कुछ बोलते भी नहीं हैं। बस जो हम इनका समझ लें, हम इनको डॉक्टर के पास ले जाएं, बस उसी में ये बेचारे चुपचाप सब कुछ सहते जाते हैं। तो मैंने अपने गुरु ग्रंथ साहिब जी का पाठ, एक शब्द है, पंजाबी है ऑफ कोर्स, तो शायद कई लोगों को नहीं अ, समझ आए या बहुत से लोग दूसरे मज़हब की बात सुनना भी नहीं चाहते हैं, तो it's okay. लेकिन जो समझते हैं, मेरे बहुत से सिख दोस्त भी यहाँ पे हैं, तो उनके लिए मैं वो शब्द बताती हूँ। घर बाहर तेरा परवासा, तू जन के है संग, कर किरपा प्रीतम प्रभ अपने, नाम जपो हर रंग। जन को प्रभ अपने का तान, जो तू करे करावे स्वामी, सा मसलत परवान। पत परमेश्वर गत नारायण, धन गोपाल गुण साखी, चरण शरण नानक दास हर हर संती ए भिद जाती। तो इसमें जो लाइन आई ना, जो तू करे करावे सा मसलत परवान, तो एकदम मैं रुक गई और मैंने अपने गुरुजी से माफ़ी मांगी कि एक तरफ तो मैं उन्हें गुस्सा कर रही हूँ कि आप इनको क्यों ले जाते जा रहे हो सबको बारी बारी, और एक तरफ पाठ पढ़ रही हूँ जिसमें लिखा है कि जो तू करे, जो तू करवाए, वो सब मुझे मंजूर है, मुझे परवान है, वो सब मंजूर है। तो मैं ऐसी डबल कैसे मीनिंग वाली हो सकती हूँ? जो होना है वो सब ऊपर वाले की मर्जी से होना है, तो हमें उसकी, उनकी रज़ा में ही रहना है। लेकिन इन छोटे छोटे बेजुबान जानवरों को जाते हुए देख के बहुत दुख होता है। अभी मेरी ट्रीटमेंट के दौरान तीन पहले जा चुके हैं और अब इसकी तबीयत ख़राब है। अब कल इसको डॉक्टर को दिखाना है, सुबह सुबह लेके जाएंगे, देखो क्या बोलते हैं। मेरे सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है, यहाँ पे कोई रिलीजन का या कुछ उसका भेदभाव ना करे प्लीज़। जानवर जो है वो बहुत असीसें देते हैं। आप दुआ करिएगा कि कभी किसी के पेट को कुछ ना हो, सबके pets जो है वो ठीक रहे। बहुत शुक्रिया दोस्तों।